बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम। हम पढ़ रहे हैं web development for beginners, जिसके अंदर हम CSS कवर कर रहे हैं और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है overflow property in CSS। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक अलग दोबारा से एक न्यू फाइल बना लेता हूँ एग्जाम्पल नंबर थ्री डॉट html, जिसके अंदर html का बेसिक कोड मैंने कर दिया एंड एंड आफ्टर this मैं लिंक कर देता हूँ अपना CSS जो कि C S S slash style dot C S S and मैं यहाँ पे एच वन एक हेडिंग दे देता हूँ with the name of topic जो कि क्या है, overflow property, overflow property, ठीक है। एंड सेम अगेन मैं एक पैराग्राफ बना देता हूँ विद लॉरेम इप्सम समथिंग, ठीक है। अब मैं जैसे ही इसको एक आईडी प्रोवाइड करूंगा with the name of box, तो ऑटोमेटिकली मेरे पास क्या होगा, जो लास्ट लेक्चर के अंदर जो चेंजेस मैंने की थी वो इसके ऊपर अप्लाई हो गई हैं, ठीक है। तो मैं इसकी CSS के अंदर आके चेंजिंग कर लेता हूँ, मैं विड्थ इसकी 200 ही रखता हूँ, ठीक है। मगर इन सबसे पहले चेंजेस यानी कि Overflow property अप्लाई करने से पहले मैं क्या कर लेता हूँ, मैं आपको पहले Overflow के बारे में कुछ बता देता हूँ। Overflow जो है उसकी तकरीबन हमारे पास ये पी नाम का टैग है html के अंदर जो कि प्रीव्यू के लिए यानी एज it is preview आ जाता है उसके लिए यूज होता है। तो इसकी तकरीबन चार जो हैं वो वैल्यूज हैं Overflow property के, एक hidden, second scroll, third auto and fourth is visible. Overflow होता क्या है कि सपोज मेरा कोई कंटेंट है उससे कोई चीज Overflow कर जाए, उसके बाहर क्रॉस कर जाए, ठीक है, यानी कि वो अपने एक साइज के अंदर काम ना करे बल्कि साइज को क्रॉस कर जाए, वो चीज Overflow कहलाती है। मैं आपको पहले एग्जांपल करके एक दिखाता हूँ एक चीज, ठीक है। सपोज के मेरे पास इसकी जो विड्थ है वो 250 पिक्सल्स है, 250 पिक्सल्स, एंड इसकी जो हाइट है मेरे बॉक्स की वो भी मैं फिक्स कर देता हूँ 250 पिक्सल्स। ये मैंने फिक्स कर दी, ठीक है। वैसे हाइट हम देते नहीं है, मगर मैंने इसकी हाइट जो है वो क्या कर दी, मैंने फिक्स कर दी। एंड then मैं इसको सेम वैसे एक बॉर्डर देता हूँ 1 पिक्सल सॉलिड रेड सपोज, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ कि क्योंकि टेक्स्ट ही इतना है वो हाइट के अंदर आ गया, मैं टेक्स्ट थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ। मैं यही सेम जो पैराग्राफ के अंदर दूसरा भी मैंने जो है वो टेक्स्ट ऐड कर दिया। अब देखें क्रॉस कर रहा है। मैं आपको ताकि ज़्यादा विजिबल हो जाए, मैं इसका जो बॉर्डर है वो फाइव पिक्सल्स कर देता हूँ। देखें अब ये क्रॉस कर रहा है, क्या कर रहा है, ये मेरे बॉर्डर को क्रॉस कर रहा है, टेक्स्ट मेरे एरिया एक बॉर्डर को क्रॉस कर गया। तो इस चीज़ को, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे पास Overflow property यूज़ होती है, जिसके अंदर मैंने क्या बताया कि हमारे पास तकरीबन चार इसकी वैल्यूज़ हैं कि यूज़ होती हैं। सबसे पहले मैं इसके अंदर हिडन यूज़ करके आपको दिखाता हूँ। Overflow हिडन, हिडन से क्या होगा कि जो टेक्स्ट Overflow कर रहा है ना वो गायब हो जाए, वो हाइड हो जाए। तो देखिए रिफ्रेश करते ही टेक्स्ट गायब हो गया। ये नीचे तो वो पैराग्राफ टैग शो हो रहा है, ठीक है, मगर जो पैराग्राफ का जो अपना टेक्स्ट था ये ख्याल यहीं पे रहेगा, बी आर देना पड़ेगा उसके लिए ब्रेक को। तो वो जो पैराग्राफ का अपना जो टेक्स्ट था वो गायब हो गया, हिडन कर दिया मैंने, ठीक है। एंड सेकंड इसकी वैल्यू क्या थी, स्क्रॉल थी, तो मैं हम इसके अंदर सेकंड वैल्यू देख कर देखते हैं स्क्रॉल। स्क्रॉल से क्या होगा कि by default both side scroll आ जाएगा, यानी कि अप एंड डाउन करने के लिए हमारे पास स्क्रॉल आ जाएगा बाय डिफॉल्ट। अब बॉटम वाला तो काम नहीं कर रहा इसी वजह से, क्योंकि बाय विड्थ मेरा टेक्स्ट क्रॉस नहीं कर रहा, मगर हाइट में क्रॉस कर रहा है, तो ये स्क्रॉल आ गया, ठीक है। ये चीज इस तरह से सेट हो गई। अब जो थर्ड इसकी वैल्यू है वो क्या है, वो है ऑटो। ऑटो से क्या होगा कि जैसे स्क्रॉल की तरह ही ये यानी कि वैल्यू है, काम स्क्रॉल की तरह का ही करता है, मगर स्क्रॉल में जैसे विड्थ से भी स्क्रॉल बन चुका है मगर वो काम नहीं कर रहा क्योंकि टेक्स्ट क्रॉस तो कर नहीं रहा, मगर फिर भी नीचे बना हुआ है। मगर ऑटो से क्या होगा कि जहां से आपका कंटेंट क्रॉस करेगा सिर्फ वहां से ही स्क्रॉल बनेगा। जैसे रिफ्रेश कर दिया, देखें बॉटम से स्क्रॉल ऑटोमेटिकली खत्म हो गया ऑटो से, और सिर्फ और सिर्फ यहां से स्क्रॉल आ चुका है, जो कि क्योंकि मेरा जो टेक्स्ट था वो नीचे से क्रॉस कर रहा था तो ये साइड से बन चुका है। बाय विड्थ वो क्रॉस नहीं कर रहा, हाइट वाइज वो क्रॉस कर रहा है, इसी वजह से ये ऑटो जो है property यूज होती है। एंड आफ्टर this हमारे पास जो फोर्थ है वो है विजिबल। तो विजिबल वही काम करता है जो कि बिल्कुल हमने स्टार्ट में किया था कि भाई बस विजिबल ही रहे, वो भी टेक्स्ट है वो Overflow ही हमें दिखाए, सिंपल विजिबल वही काम करता है, जो कि यानी जो प्रॉब्लम है वही दिखाएगा कि प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मोस्टली ये जो टॉपिक्स हम कवर कर रहे हैं, जैसे लास्ट टॉपिक में हमने कवर किया वो भी, एंड ये Overflow जो है टॉपिक भी, ये बेसिकली प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रॉपर्टीज हैं CSS के अंदर, ठीक है। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।